आप सभी के हृदय में विराजमान परमात्मा को मेरी राम राम। राम को तुलसीदास जी ने अवधी भाषा में जनमानस के लिए सहज सुलभ कराया। यह बात स्वीकार नहीं हुई उस समय के पंडित पुजारियों को या एक ऐसे वर्ग को जो यह मानता था कि यदि राम का नाम लेना है तो केवल संस्कृत में ही लेना है, किसी अन्य भाषाओं में राम का नाम लिया ही नहीं जा सकता। किसी भी अन्य ग्रामीण भाषा में राम कथा का श्रवण करना, वाचन करना वे निषिद्ध मानते थे। तो उन्होंने तुलसीदास का पुरजोर विरोध किया। अब ऐसे लोगों को तुलसीदास जी जो संकेत कर रहे हैं, उनसे जो कह रहे हैं, वह सुनने योग्य बात है, समझने योग्य और जीवन में उतारने योग्य। नाना भांति राम अवतारा, वे उन लोगों से कह रहे हैं कि नाना प्रकार के, अनेक प्रकार के राम के अवतार हुए, कोई एक नहीं हुआ। राम ने तो न जाने कितने अवतार लिए। तो अब जब राम के इतने अवतार हैं तो उन अवतारों के साथ ही रामायण सतकोटि अपारा, और जो रामायण है वो भी करोड़ों प्रकार की रामायण है, सौ कोटियों की करोड़ों प्रकार की रामायण है, यानी अनंत रामायण है। यदि हम वैसे भी देखें तो वास्तव में भी रामायण कितने प्रकार की है। मूल तो वाल्मीकि रामायण है, किंतु उसके बाद भी प्रत्येक भाषा में, प्रत्येक धर्म में अपने अपने हिसाब से रामायणों की रचना हुई, रामकथा की रचना हुई। तो अनंत है रामकथा। कहते हैं ना, हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहत सुनई बहुविधि सब संता। वही बात आगे तुलसीदास जी अब कहेंगे। तो तुलसीदास जी का कहना है कि राम के इतने अवतार हुए और हर अवतार के साथ उनकी अनंत कथाएं भी हैं। ऐसे में कलप भेद हरिचरित सुहाए, इस कालखंड के लंबे अंतराल में श्री हरि के चरित्रों को, इन सुंदर मनोहारी चरित्रों को अनेक रूपों से कहा गया। भांति अनेक मुनसह गाए, और मुनिजनों ने, साधुजनों ने, सज्जनों ने इस हरि चरित्र को अनेक प्रकार से गाया है। भांति अनेक मुनसह गाए, भांति भांति प्रकार से। अभी बात कही था मैंने, हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहत सुनय बहु विधि सब संता। तो इतने इतने प्रकार से कहा है सभी ने भगवान के चरित्र को। मैं भी कह रहा हूं, तुलसीदास जी उनसे यही निवेदन कर रहे हैं कि भाई मेरे कहने में आप इतने क्यों रुष्ट हो गए? सभी ने कहा है ना, तो मैं भी राम की कथा कह रहा हूं। करिए न संशय अस उर आने, यह बात जानकर कि अब से पहले तो मुझसे भी न जाने कितने श्रेष्ठ लोगों ने राम कथा कही है, मेरी राम कथा पर अपने हृदय में संशय ना कीजिए। और उस आने, अपने आप के हृदय में ऐसा संशय ना आए कि तुलसीदास जी ने जो लिखा है उसकी तो हम परवाह ही नहीं करते, हम तो केवल वाल्मीकि रामायण को देखेंगे या अन्य रामायणों को। एक गीत की पंक्ति आपने सुनी होगी, कल और आएंगे नगमों की खिलती कलियां चुनने वाले, मुझसे बेहतर कहने वाले, तुमसे बेहतर सुनने वाले। तो अब से पहले राम नाम के सुंदर नगमों की कलियां चुनने वाले कितने श्रेष्ठ वक्ता आए, और इन्हीं कलियों की सुगंध को पीने वाले भंवरे न जाने कितने श्रोता आए। तुलसीदास जी कहते हैं मैं भी उसी क्रम में हूँ, तो यह सोचकर कि आप पहले वालों को ही प्राथमिकता देंगे, उनको ही तवज्जो देंगे, आप मेरी इस राम कथा को ना बिसराएं। और क्या करिए, सुनिए कथा सादर रत माने, और बड़े प्रेम के साथ इस कथा को सुनिए, आदर के साथ सुनिए। यह सोचकर मत सुनिए कि यह तुलसीदास की राम कथा है। आप यह सोचकर इसको आदर के साथ सुनिए कि यह राम की कथा है, आप राम को सुन रहे हैं। तुलसीदास को बीच में मत लाइए, हटा दीजिए। आप तो सिर्फ राम से सीधा संपर्क रखिए, तुलसीदास तो एक माध्यम है। तुलसी पर क्यों विचार करते हैं आप? और अपने मन में इस प्रकार का कोई संशय आप नहीं लाइए। ये तो एक संशय था कि मुझसे पहले कि जो राम कथाएं हैं, जब वे राम कथाएं हैं तो हम तुलसीदास की राम कथा क्यों सुने? ये बहुत बड़ी आपत्ति थी उस समय। लोग कहते थे उनको, जो उनसे ईर्ष्या करते थे, जो तुलसीदास जी को अपना प्रतिद्वंद्वी मानते थे, वे कहते थे तुलसी कौन पढ़ेगा तेरी इस राम कथा को। तो तुलसीदास जी यही कह रहे हैं उनसे निवेदन करते हुए कि अपने मन में ऐसा संशय मत लाइए और इसको राम की कथा मानकर ही पढ़िए। अब एक संशय और भी होता है, उस संशय की भी मैं चर्चा कर दूं।
एक मित्र मेरे पास आए और कहने लगे कि मैं बहुत दिनों से सोच रहा था और अब आपसे हिम्मत करके कह रहा हूँ कि क्या आप हमारे बाबा जी के आश्रम की किताब पढ़ेंगे? तो मैंने कहा, तुम्हारे बाबा जी माने तुम्हारे पिताजी या दादाजी? तो उसने कहा, नहीं नहीं, ना पिता या दादा, हम अपने गुरु को प्यार से बाबा जी कहते हैं और मैं उनके आश्रम की एक पुस्तक आपको पढ़ने के लिए देना चाहता हूँ। मैंने कहा, दे दो, स्वागत है। उन्होंने पूछा, आप पढ़ेंगे? मैंने कहा, जब स्वागत है कह दिया तो पढ़ूंगा निश्चित रूप से। वे पुस्तक दे गए और मैंने न केवल उस पुस्तक को पढ़ा बल्कि उस पुस्तक से इतना अभिभूत हुआ कि मैंने उन मित्र से कहा कि तुम मुझे इसकी दस प्रतियां ला दो, जब भी मुझे कहीं जाना होता है तो मैं भेंट स्वरूप यह पुस्तक दूंगा आगे। तो वे बड़े आश्चर्यचकित हुए कि आप हमारे गुरु की पुस्तक देंगे औरों को। मैंने कहा, क्यों, इसमें तुम ऐसा संशय क्यों ला रहे हो मन में कि मैं उनकी दूंगा? कहते नहीं, मतलब बाकी लोग जो उनको नहीं मानते हैं वो तो कभी पढ़ते भी नहीं किताब, और आपने तो पढ़ी भी और आप पुस्तक मांग रहे हैं। मैंने कहा, खैर आप पुस्तक लाइए। वे दस पुस्तकें ले आए, वे मैंने बांट दी, फिर दस और मंगवाई मैंने, और उसके बाद अनेक पुस्तकें पढ़ी मैंने उनके गुरु की। एक दिन मैंने उनसे कहा कि मैं आपको ये राम कथा दे रहा हूँ, आप इसको पढ़िए। तो उन्होंने कहा कि सॉरी, हम अपने गुरु के अलावा कोई किताब नहीं पढ़ते। ये दूसरे संशय की तुलसीदास जी बात कर रहे हैं कि अर अस उर आने, ऐसा संशय आपके हृदय में ना आए। तो मैंने कहा, क्या तुम्हारे गुरु ने मना किया है कि दूसरे दर्शन की किताबें ना पढ़ो और राम की किताब, राम की पुस्तक, तुम भी हिंदू ही हो ना, तो फिर एक हिंदू होने के बाद भी तुम ये कह रहे हो कि हम अपने गुरु के अलावा किसी की पुस्तक नहीं पढ़ते, तो राम क्या किसी की हो गए? उन्होंने कहा, नहीं ये मुझे नहीं पता, पर हम किसी और की पुस्तक नहीं पढ़ते हैं, बस अपने बाबा जी की ही पढ़ते हैं। मैंने कहा, अच्छा ठीक बात है। उसके बाद वो कहने लगे कि मैं तो सोच रहा था आपको अपने बाबा जी के सत्संग में लेके चलूं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप चलेंगे। मैंने कहा, तुम्हें ऐसा क्यों नहीं, क्यों लगता है? उसने कहा, इसलिए कि अभी मैंने मना कर दिया ना कि मैं राम की पुस्तक नहीं पढ़ूंगा। तो मैंने कहा, ये तुमने मना किया है ना, उसका मुझसे क्या संबंध, मैं चलूँगा तुम्हारे बाबा जी के आश्रम में। और मैं गया उनके बाबा जी के आश्रम में, वे लेकर गए मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी व्यवस्था थी। फिर उन्होंने कहा कि इससे भी बड़ा डेरा है हमारे बाबा जी का, वहाँ चलेंगे, वहाँ एक रात रुकना होगा। मैं वहाँ भी गया।
और संयोग से वहाँ पर उनके बाबा जी का जब प्रवचन वहाँ चल रहा था तो उनके बाबा जी कह रहे थे, उनके माध्यम से जो उनका प्रतिनिधि प्रवचन कर रहा था, वह कह रहा था कि बाबा जी का ये हुक्म है कि आप ये मत समझें कि सत्संग केवल मेरे ही डेरे पर आकर करना है, कि सत्संग केवल मेरे पास ही हो रहा है। आपको जहाँ कहीं भी किसी भी धर्म में किसी भी स्थान पर सत्संग होता मिले, आपको वहाँ सत्संग करना है जाके, और आपको सभी के दर्शन को पढ़ना है, सभी की पुस्तकें पढ़नी है। और मैंने उन सज्जन की ओर देखा, उनके मित्र की ओर देखा। बाद में मैंने उनसे कहा कि तुम तो अपने गुरु का कहा भी नहीं मानते, तुम्हारा कितना सुंदर मार्गदर्शन तुम्हारे गुरु ने किया वहाँ पर। वे कह रहे हैं कि जहाँ भी सत्य का संग हो वहाँ सत्संग करो। सत्संग का ये मतलब नहीं कि मेरे ही डेरे में आकर करो, और तुम गुरु की आज्ञा का पालन नहीं करते। तो उसने कहा वह हमें नहीं पता, लेकिन हम अपने बाबा जी के अलावा किसी की पुस्तक नहीं पढ़ेंगे। तो ऐसे संशय को दिल से निकालने के लिए, मन से निकालने के लिए तुलसीदास जी कह रहे हैं यह संशय कि केवल अपने एक घेरे तक ही सीमित नहीं हो जाना है, आपको अपनी दृष्टि को व्यापक रखना है। तो ऐसा संशय मन में नहीं रखना बिल्कुल भी कि हम तो केवल अपनी ही पुस्तकें पढ़ेंगे और कोई पढ़ेंगे नहीं, हम तो केवल अपने ही गुरु को मानेंगे और किसी की ओर हम आंख उठाकर तक नहीं देखेंगे, सम्मान से, प्रेम से, आदर से, श्रद्धा से। तो इसका मतलब समझ लीजिए आपका विकास नहीं हुआ। अगर आपको अपना गुरु आपको संसार के कण कण में दिखाई नहीं दिया तो इसका अर्थ है अभी तक आप अपने गुरु को देख ही नहीं पाए। आपको तो अपना इष्ट, अपना महबूब इस ज़मीन के ज़र्रे ज़र्रे में दिखाई देना चाहिए। राम समझ लीजिए तब आपके हृदय में उतरे हैं जब आपको चारों तरफ राम ही राम दिखाई दे, सब में राम दिखाई दे, हर एक में राम, दुश्मन में भी आपको राम दिखाई देने लगे, तब समझिएगा कि राम आपके रोए रोए में समा गए हैं। तब, अभी नहीं। अभी तो भेद बुद्धि बड़ी भयंकर है। ऐसी भेद बुद्धि मैंने लोगों की देखी है कि वे कहते हैं कि ये हमारा राम मंदिर है, वो तुम्हारा राम मंदिर है, ये हमारे हनुमान जी का मंदिर है, वो तुम्हारा है, हम उस मोहल्ले के हनुमान मंदिर में नहीं जाते, हमारे वाले के हनुमान जी की प्रतिमा बहुत अच्छी है, उनका कोई हनुमान मंदिर है। ऐसी भेद बुद्धि मैंने बहुत देखी है लोगों की कि एक निश्चित स्थान पर ही वो मान लेते हैं कि यहीं पर हमारा राम विराजता है, उसके अतिरिक्त कहीं पर भी यदि राम है तो वे उतने प्रभावशाली नहीं हैं जितने ये हैं। तो इन संकीर्णताओं से बाहर निकलना है।
यह तो चित्त की क्षुद्र धारणाएं हैं, इनसे ऊपर उठना है। राम को एक व्यापक तल पर अनुभव करना है। और इसीलिए उन सबको तुलसीदास जी ने यही समझाया, नाना भांति राम अवतारा, रामायण सतकोटि अपारा, कल्प भेद हरि चरित सुहाए, भांति अनेक मुन सह गाए, करिए न संशय उर आने, सुनिए कथा सादर रति माने। राम अनंत अनंत गुण अमित कथा विस्तार, सुन आचरज नह मानी है जिनके विमल विचार। क्या आप कहते हैं जी कि जिनके विमल विचार हैं, जिसमें कोई मल नहीं है, कोई किसी प्रकार की गंदगी नहीं है जिनके विचार में, विमल, विमल कहते बिल्लोर जल को, बिल्कुल साफ, क्रिस्टल वाटर, ऐसे जिनके विचार हैं वे क्या हैं? राम अनंत अनंत गुण। वे जानते हैं कि राम अनंत हैं और उस अनंत के अनंत ही गुण हैं, हम उनका पार पा ही नहीं सकते। तो जब अनंत राम है, अनंत गुण है, तो अनंत ही उसकी कथाएं भी होंगी। अमित कथा विस्तार, और अमित जिसकी कोई सीमा नहीं है, कम नहीं है जो, जिसके विस्तार का कोई थाह नहीं है, ऐसा विस्तार है राम के नाम का। ये बात कौन जानते हैं? जिनके विमल विचार हैं। और उन विमल विचारों के साधुजनों की एक और विशेषता है, क्या? सुन आचरज न मानी है जिनके विमल विचार। और वो सुन के बिल्कुल भी अचरज नहीं मानते हैं राम की कथा को, हैरान नहीं होते हैं सुनकर। जब कोई चमत्कारिक प्रसंग आते हैं तो उनको सुनकर वे हैरान नहीं होते, श्रद्धा से भर जाते हैं। जबकि जो बुद्धि में संकीर्णता रखते हैं वे लोग आश्चर्य से भर जाते हैं। और आश्चर्य उनका कोई आनंददायी नहीं आश्चर्य नहीं होता, वो संशयग्रस्त आश्चर्य होता है जिसपे शक होता है। आप एक सुंदर कृति को देखकर आश्चर्यचकित होते हैं तो हर्ष और प्रसन्नता के साथ, और वहीं जिस पर आप बात पर विश्वास ही नहीं करना चाहते उस पर जब आप आश्चर्यचकित होते हैं तो वहाँ संदेह होता है। अब इसी बात को मैं एक उदाहरण के द्वारा स्पष्ट करता हूँ। एक हिंदू मित्र ने ही मुझसे कहा कि ये क्या है तुम्हारी इन कहानी कथाओं में, मुझसे कह रहे हैं तुम्हारी इन कहानी कथाओं में, स्वयं हिंदू हैं और मुझसे कहते हैं तुम्हारी इन कथाओं में कि लिखा है कि बाल समय रवि भक्ष लियो तब तीनों लोक भयो अंधियारो। कहते क्या है ये, हैं ये कोई चीजें हैं जिन पर भरोसा करे कोई, कि बाल समय में हनुमान जी ने सूर्य को निगल लिया।
कहते हैं इनको तुम कहते हो कि हम इन पर भरोसा करें, आचरज मानो हूँ। अब जिसकी संशयकृत बुद्धि है वो कैसे अचरज मान रहा है इस पर, क्या कह रहे हैं? मतलब पहले ही उनकी बुद्धि ने द्वार बंद कर दिए समझने के, और समझने के द्वार बंद करते ही उन्होंने सीधी घोषणा कर दी कि ये व्यर्थ की बात कही गई है कि बाल समय रवि भक्ष लियो, कि भला सूर्य को कोई कैसे खा सकता है। और इसमें लिखा है कि बचपन में हनुमान जी ने सूर्य को ग्रस लिया, इस पर तुम भरोसा ही नहीं कर सकते, ये तो बात ही बड़ी ना भरोसे की है। अब उनका पहले से ही ये आग्रह हो गया, उन्होंने मन में एक मान लिया कि इस बात पर मैं भरोसा नहीं कर सकता और ये व्यर्थ की बात है, ये मान ही लिया। अब इस मान्यता के साथ वो विरोध करना शुरू कर रहे हैं हमारे साहित्य का, अपनी ही संस्कृति का, अपने ही दर्शन का वे स्वयं विरोध कर रहे हैं अपनी नासमझी में। मैंने उनसे कहा कि भाई, इस प्रकार के प्रश्न बालकाल में मुझे भी आते थे, लेकिन मैंने इस प्रकार से जिज्ञासा नहीं की। मैं गुरुजनों के पास गया और मैंने उनसे कहा कि आप इसका रहस्य, इसका मर्म बताइए कि किस प्रकार से हनुमान जी ने सूर्य को निगल लिया था। मैं इसे समझ नहीं पा रहा हूँ, इसको समझने में मैं असमर्थ हूँ, कृपया आप मेरा ज्ञानवर्धन कीजिए, मुझे राह दिखाइए कि इसे मैं किस विधि समझूं। भगवान बुद्ध कहते थे कि जब भी कोई मेरे पास प्रश्न करने आता है तो मैं प्रश्नकर्ता की आत्मा में झांकता हूँ कि प्रश्न करने के पीछे उसका उद्देश्य क्या है। क्या वह प्रश्न करके मेरी बौद्धिक परीक्षा लेना चाहता है, या केवल यह प्रश्न उसकी बुद्धि की यूं ही एक सतही खुजलाहट है, या फिर यह प्रश्न उसकी प्यास है। तो आपका प्रश्न करना आपके भीतर की आत्मा को स्पष्ट कर देता है कि आत्मा के किस तल से या बुद्धि के तल से कहाँ से आपका वह प्रश्न उठा है। तो ऐसे मित्रों ने जब प्रश्न किया कि बाल समय रवि भक्ष लियो, मैंने उनसे कहा कि ये संकट मोचन हनुमानाष्टक, जो हनुमान जी का एक अष्टक है संकट मोचन, उसमें से ये उद्धृत है और इसकी पूरी व्याख्या अलग से मैं कर रहा हूँ। आप सरीखे बुद्धिजीवियों के संशय को दूर करने के लिए तो आप उस संकट मोचन को सुनिएगा, आपको स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। अब ऐसा जो आश्चर्य लोग करते हैं वो उसका गहरा और गूढ़ अर्थ नहीं समझ पाते।
कि क्या उसका गूढ़ अर्थ है। बहुत कठिन हो जाता है उनको उस गूढ़ अर्थ का समझना। तो मैंने उन सज्जन से कहा, चलिए ये बात तो आपने कह दी कि हनुमान जी सूर्य को कैसे खा सकते हैं, निगल सकते हैं। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूँ कि यदि आपसे ये कहा जाए, मैं कहूँ कि एक रहस्य संबुद्ध सदगुरु हुए हैं ओशो, वे एक लाख किताबों को घोट कर पी गए, एक लाख किताबों को। और मैंने स्वयं देखा है उनके पूना के आश्रम में जाकर एक लाख पुस्तकें जिस पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, टिप्पणी है। मैंने कहा एक लाख किताबें घोट कर पी गए। तो आप जैसा व्यक्ति क्या कहेगा, कैसे पी गए घोट कर एक लाख किताबें? क्या उन्होंने उसको मिक्सी में डाला, ग्राइंडर में डाला या जूसर में डाला, फिर उसका जूस निकाला और जूस निकाल के फिर उसको गिलास में डालकर पी गए? क्योंकि मैंने कहा कि वो घोट कर पी गए। अब घोट कर पी गए का आप सांकेतिक अर्थ तो ग्रहण कर ही नहीं पा रहे हैं कि घोट कर पी जाने का क्या अर्थ है। कि बाल समय रवि भक्ष लियो, हनुमान जी के द्वारा सूर्य को ग्रस लेने का जो सांकेतिक अर्थ है, जो गहरा अर्थ है, हिडन मीनिंग है, वो तो आपकी पकड़ से ही बाहर चला गया। तो आप यही कहेंगे कि कैसे कैसे ओशो एक लाख किताबें घोट कर पी गए? एक आदमी इतना पी ही नहीं सकता, पीने की उसकी क्षमता ही नहीं हो सकती। तो शब्दों के अभिधा के अर्थ जब आप लेंगे, सीधे सीधे अर्थ ग्रहण करेंगे, तो बुद्धि चकराएगी ही, संशय करेगी। उनके लाक्षणिक अर्थ होते हैं, सांकेतिक अर्थ होते हैं, हिडन मीनिंग होती हैं, डीप मीनिंग, उनको समझना होगा। तो ये बात कही, सुन आचर्जुना मानी है जिनके विमल विचार। तो यदि हम अपने मन के विमल विचारों को रखकर राम कथा को सुनेंगे, उसका श्रवण करेंगे, तो निश्चित रूप से हमारे भीतर ज्ञान के प्रकाश का उदय होगा, भक्ति का उदय होगा, प्रेम का उदय होगा।
रामचरित चिंतामणि चारु, संत सुमति तिय सुभग सिगारू। जग मंगल गुण ग्राम राम के, दान मुकुति धन धर्म धाम के। सदगुरु ज्ञान विराग जोग के, विबुध वेद भय भीम रोग के। जननी जनक सिय राम प्रेम के, बीज सकल व्रत धर्म नेम के। समन पाप संताप शोक के, पिर पालक पर लोक लोक के। सचिव सुबट भूपति विचार के, कुंभज लोभ उदधि अपार के। काम को कलिमल करिगन के, के हरि सावक जन मन बन के।
अतिथि पूज्य प्रियतम पुरारी के, कामद धन दारिद दवारी के। मंत्र महामणि विषय व्याल के, मेटत कठिन कुअंक भाल के। हरन मोह तम दिन कर कर से, सेवक साली पाल जल धर से। अभिमत दानी देव तरुबर से, सेवत सुलभ सुखद हरि हर से। सुख विसरद नभ मन उड़गन से, राम भगत जन जीवन धन से। सकल सुकृत फल भूरि भोग से, जगहित निरुपधि साधु लोग से। सेवक मन मानस मराल से, पावन गंग तरंग माल से। कुपथ कुतरक कुचाली कली, कपट दम्भ पाखंड। दहन राम गुण ग्राम जिमि, ईंधन अनल प्रचंड। रामचरित राकेश कर, सरिस सुखद सब काहू। सज्जन कुमुद चकोर चित, हित विशेष बर लाहू। बुध विश्राम सकल जन रंजनी, राम कथा कलि कलुष विभंजनी। राम कथा कलि पन्नग भरनी, पुनि विवेक पावक कहु अरनी। राम कथा कलि कामद गाई, सुजन सजीवनी मोरी सुहाई। सोई बसुधा तल सुधा तरंगनी, भय भंजनी भ्रम भेक भुवंगनी। असुर सेन सम नरक निकंदनी, साधु विबुध कुल हित गिरि नंदनी। संत समाज पयोधि रमासी, विश्व भार भर अचल क्षमासी। जमगन मुमसी जग जमुनासी, जीवन मुक्ति हेतु जनु कासी। राम ही पिर पावनी तुलसी सी, तुलसीदास हित हिय हुलसी सी। शिव पिर में कल शैल सुतासी, सकल सेद सुख संपत्ति राशि। सदगुण सुरगण अम्ब अदिति सी, रघुबर भगति प्रेम परमिति सी।
राम कथा मंदाकिनी चित्रकूट चित चारू, तुलसी सुभग सनेह बन सिय रघुबीर बिहारू। श्री राम है सुख के धाम, अरे मन भजले सीता राम, अरे मन भजले सीता राम। राम नाम अनमोल रतन है, राम नाम अनमोल रतन है, जान सके तो जान अरे मन भजले सीता राम, अरे मन भजले सीता राम। श्री राम है सुख के धाम, अरे मन भजले सीता राम, अरे मन भजले सीता राम, अरे मन भजले सीता राम। कीनि प्रसन्न जेहि भांति भवानी, जेहि विधि शंकर कहा बखानी। सो सब हेतु कहब मैं गाई, कथा प्रबंध विचित्र बनाई। जेहि यह कथा सुनी नहीं होई, जनि आचरज करे सुनि सोई। कथा अलौकिक सुनहि जे ज्ञानी, नहीं आचरज करई अस जानी। राम कथा कै मिति जग नाही, असि प्रतीति तिन के मन माही। नाना भांति राम अवतारा, रामायण सतकोटि अपारा। कलप भेद हरि चरित सुहाए, भांति अनेक मुनि सन गाए। करई न संशय अस उर आनी, सुनय कथा सादर रति मानी। राम अनंत अनंत गुण, अमित कथा विस्तार। सुनि आचरज ना मानी हई, जिनके विमल विचार।